जय हिंद दोस्तों, BSF के तरफ से आप सभी के लिए एक और नई भर्ती का यहाँ पे ऑफिशियली नोटिफिकेशन आ चुका है। यहाँ पे आप सभी देखेंगे वेटरनरी स्टाफ के लिए आपका ये भर्ती रिलीज किया गया है। इसके पहले आपका पैरामेडिकल स्टाफ के लिए आपका वैकेंसी रिलीज किया गया था, लेकिन अभी आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं वेटरनरी स्टाफ के लिए है, जिसके अंतर्गत टोटल पोस्ट की बात करें तो 26 आपका टोटल पोस्ट रखा गया है। तो चलिए यहाँ पे वैकेंसी की डिटेल्स देख लेते हैं। और यह जो है आपका एक शॉर्ट नोटिस है, इसका फुल नोटिफिकेशन आने वाले एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में आपको देखने को मिल जाएंगे। तो दोस्तों इस भर्ती के अंतर्गत जो फॉर्म है आपका ऑनलाइन मोड से आपको अप्लाई करना होगा और ऑल इंडिया के मेल एंड फीमेल दोनों कैंडिडेट इसका फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और ये जो आपका वैकेंसी है ग्रुप सी के अंतर्गत आता है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे पोस्ट की बात करें तो इसमें हेड कांस्टेबल वेटरनरी के लिए आपका पोस्ट है, जिसके अंतर्गत टोटल आपका अठारह पोस्ट रखा गया है और कैटेगरी वाइज भी यहाँ पे पोस्ट का डिटेल्स आप सभी देख सकते हैं। और इसमें जो पे स्केल है आपका लेवल फोर का, यानी कि पच्चीस हज़ार पाँच सौ से आपका शुरू होगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे कांस्टेबल केनल मैन के लिए आपका पोस्ट है, जिसमें टोटल आपका आठ वैकेंसी है और लेवल थ्री का आपको इसमें सैलरी दिया जाएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखेंगे जो इसकी फॉर्म अप्लाई मोड है वो ऑनलाइन मोड है और यहाँ पे बताया गया है लास्ट डेट फॉर एक्सेप्टेंस और application of application will be thirty day from the date of publication of the advertisement in the employment newspaper. तो दोस्तों ये बताया गया है कि जो इस भर्ती का फुल ऑफिशियली नोटिफिकेशन है एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में आएगा और जिस दिन एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में इसका फुल नोटिफिकेशन रिलीज किया जाएगा उसके अगले तीस दिन तक आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे बताया गया है कि जो इस भर्ती की एज लिमिट है वह लास्ट डेट यानी कि क्लोजिंग डेट के अकॉर्डिंग आपका काउंट किया जाएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसके अंतर्गत जो है हेड कांस्टेबल वेटरनरी की जो पोस्ट है इसमें ट्वेल्थ पास आपका होना चाहिए और साथ ही साथ आपके पास वन ईयर का कोर्स जो है in veterinary stock assistant from any recognised institute. तो दोस्तों यहाँ पे देखेंगे इसमें जो है वन ईयर का जो है कोर्स आपको इस ट्रेड से रिलेटेड मांगा गया है। तो अगर आपके पास वेटरनरी स्टॉक असिस्टेंट का जो है कोर्स है किसी भी इंस्टीट्यूट से तो आप इसके लिए एलिजिबल होंगे, विदाउट यहाँ पे जो है कोर्स का आप इसमें एलिजिबल नहीं है। तो दोस्तों इस, इसके अलावा देखेंगे एटलीस्ट वन ईयर्स का जो है पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस भी मांगा गया है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे कांस्टेबल केनलमैन की जो पोस्ट है इसके अंतर्गत टेंथ पास होना चाहिए और साथ ही साथ two year experience in handling of animal from government veterinary hospital. तो दोस्तों आप सभी को बता दें अगर आप किसी भी गवर्नमेंट या प्राइवेट वेटरनरी हॉस्पिटल में जो है टू ईयर काम किए हैं, उसका एक्सपीरियंस है और साथ ही साथ टेंथ पास है तो इस पोस्ट के लिए आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो इसका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आप सभी बनवा भी सकते हैं किसी भी वेटरनरी गवर्नमेंट हॉस्पिटल से या प्राइवेट वेटरनरी हॉस्पिटल से। तो दोस्तों इसका एक्सपीरियंस अगर आप चाहें तो बनवा सकते हैं।
इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो है एज लिमिट की बात करें तो आपका 18 से 25 बरस रखा गया है और एज जो है आप सभी को बता दें इसके लास्ट डेट के अकॉर्डिंग काउंट होगा। और ओबीसी को जो है आपको 3 बरस और इसके अलावा एससी एसटी को जो है 5 बरस का एज में रिलैक्सेशन देखने को मिल जाएगा। इसके बाद हाइट की बात करें तो 165 सेंटीमीटर, चेस्ट आपका 76 से 81, वेट जो है हाइट के अकॉर्डिंग आपका मापा जाएगा। फीमेल के लिए 150 और वेट जो है हाइट के अकॉर्डिंग। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखेंगे ये इसका शॉर्ट नोटिस है, ये फुल नोटिफिकेशन नहीं है और यहाँ पे डेट भी आप सभी देख सकते हैं इस नोटिस का। तो दोस्तों अभी जो है इसका फुल नोटिफिकेशन आने वाला है बहुत जल्द। आपको BSF का जो ऑफिशियली साइट है वहाँ पे इसका नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा और इसके अलावा एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में, तो जब भी एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में नोटिफिकेशन आएगा आप सभी को बता देंगे। और इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके इस नोटिफिकेशन को आप सभी डाउनलोड कर सकते हैं। अभी इसकी फॉर्म अप्लाई शुरू नहीं हुआ है, एक सप्ताह के अंदर जो है इसकी फॉर्म अप्लाई आपका शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों कोई भी सवाल हो कमेंट सेक्शन में बताइए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।